नमस्कार, जय हिंद। मैं हूं आपका दोस्त, आपका साथी, आपका गाइड योगी और आप देख रहे हैं YouTube channel English Yogi. तो गाइस, गोरखपुर विश्वविद्यालय, दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय में डाउट्स, परेशानियां, कन्फ्यूजन्स कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। ऐसे ऐसे प्रश्नों की संख्या अपार है जिनका उत्तर किसी के पास नहीं है और स्टूडेंट्स परेशान हैं। हर तरीके के मनमाने काम हैं और उन्हीं डाउट्स में से अभी आज जो एक सबसे बड़ा डाउट आपके मन में है वो है ऑनलाइन एग्ज़ामिनेशन फॉर्म को लेकर के। तो सबसे पहला और प्रथम काम मैं आपको बता दूं कि अभी कोई भी स्टूडेंट फॉर्म नहीं भरिएगा, पहले स्पष्ट रूप से। अच्छा, और आगे बात करने से पहले एक बात मैं और आपसे करना और कहना चाहूँगा कि पूरा वीडियो बहुत ध्यान से सुनिएगा, समझिएगा। एक बार में नहीं समझ में आए तो दो बार सुनिएगा, तब कोई डाउट पूछिएगा, तब कोई प्रश्न करिएगा, क्योंकि जो बातें मैं वीडियो में बता चुका होता हूँ वही बातें आप कमेंट में पूछते हैं। इसका मतलब ये समझ में आता है कि आप या तो वीडियो पूरा देखते नहीं हैं या तो सुन करके समझते नहीं। तो आपसे निवेदन है कि आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण डिस्कशन है, बहुत महत्वपूर्ण सूचना है। पूरा एक एक बात को ध्यान से सुनिए और समझिएगा, क्योंकि एक निर्णय भी आपको आगे चल करके फंसा सकता है। एक गलत निर्णय आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है, क्योंकि इन सारी बातों का जो असर होगा वो केवल और केवल स्टूडेंट्स पर होगा। जो यूनिवर्सिटी है, जो यूनिवर्सिटी के अधिकारी हैं, जो अदर लोग हैं, उन पर इसका कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। इसलिए आपके निर्णय हैं, बहुत सोच समझ करके करिए। तो बात हम कर रहे थे कि एग्जामिनेशन ऑनलाइन फॉर्म। देखिए, ऑनलाइन एग्जामिनेशन फॉर्म का जो प्रोसेस होता है वो प्रोसेस ये है कि सबसे पहले जब फॉर्म भरना होता है ऑनलाइन एग्जामिनेशन, तो यूनिवर्सिटी एक नोटिस जारी करता है कि फला तारीख से फला तारीख तक स्टूडेंट्स अपना ऑनलाइन फॉर्म फिल करेंगे, सबमिट करेंगे और उसका प्रिंट आउट लेकर के अपने संबंधित विभाग में या संबंधित डीन ऑफिस में जमा करेंगे। अभी सबसे पहली बात मैं आपको क्लियर कर दूं कि विश्वविद्यालय ने एग्जामिनेशन फॉर्म से संबंधित कोई नोटिस जारी नहीं किया है। जो ऑफलाइन फॉर्म सीबीसीएस का भरा जाता है वो आज से भरा जाना स्टार्ट हुआ है, उसको आप लीजिए, उसको सही सही साफ सुथरा भर करके संबंधित विभाग में या डीन ऑफिस में जहां उसका उसको जमा होना है, आप उसे जमा करिए। ऑनलाइन एग्जामिनेशन फॉर्म कब से भरना है, इसकी सूचना विश्वविद्यालय बाकायदा एक नोटिस जारी करके आपको सूचित करेगा। ठीक है, अब आपके मन में एक प्रश्न आ रहा होगा कि अगर अभी फॉर्म भरना नहीं है तो फॉर्म खुल कैसे रहा है, खुल क्यों रहा है। ये पहली बार समस्या नहीं है, ऐसी समस्या इसके पहले भी हुई है। संभव है कि अभी जो आपका फॉर्म है वो प्रोसेसिंग में हो या ट्रायल हो रहा हो, तो उन कंडीशंस में फॉर्म खुल रहा है। आधिकारिक रूप से वो फॉर्म का खुलना तब माना जाएगा जब विश्वविद्यालय आपको एक किसी नोटिस के माध्यम से सूचित करेगा। ये तो सबसे पहली और मुख्य बात हुई। आप तब तक कोई फॉर्म ऑनलाइन मत भरिएगा, ना सबमिट करिएगा जब तक कि विश्वविद्यालय आपको नोटिस नहीं देता है, या फिर आप अपने संबंधित विभाग के विभागाध्यक्ष या डीन से कंफर्म नहीं कर लेते। अगर आपको लगता है कि विसंगति है, ऑनलाइन फॉर्म खुल रहा है और हमको भरना चाहिए, तो उसके लिए आप सबसे पहले अपने संबंधित संकाय के डीन से या उनकी ऑफिस में जाकर के इस संबंध में पूछिए कि सर ऑनलाइन फॉर्म क्या भरना है, भरा जा रहा है या नहीं। अगर वो कहते हैं कि हाँ भरना है, तब आप उसको भरिएगा। अभी उसमें एक और विसंगति है जो कि गलत है, नहीं होना चाहिए, उस पर हम आगे चर्चा करेंगे। सबसे पहली बात तो हम इस बात की चर्चा कर रहे हैं कि अभी आपको फॉर्म भरना है या नहीं भरना है। तो मेरा जो स, आ, कहना है, जो मेरा सजेशन है, अभी विश्वविद्यालय ने कोई नोटिस जारी नहीं किया है ऑनलाइन फॉर्म के संबंध में। अभी केवल और केवल आपको विभागों से, डीन ऑफिस से, एडमिशन सेल से सीबीसीएस का फॉर्म दिया जा रहा है। आप उसको लीजिए, उसको फिल करिए, उसको संबंधित टीचर से, संबंधित मेंटर से सिग्नेचर कराइए और ले जा करके आप सबमिट करिए। ऑनलाइन फॉर्म जब भरना होगा तो आपको उसकी सूचना दी जाएगी, तब आप भरिएगा। अब बात करते हैं कि फॉर्म में गलती कहाँ है, विसंगति कहाँ है। देखिए, फॉर्म में जो गलती है, आप अपना फॉर्म खोलेंगे तो उसमें आपका जो मेजर सब्जेक्ट है उसके सिलेक्शन के लिए आपको ऑप्शन मिलेगा। नियमतः आपको तीनों विषय के तीनों तीनों पेपर दिखाई देने चाहिए, जो तरीका है, जो नियम है, जिस लिस्ट तरीके से दिख रहा है, अगर उस तरीके से दिख रहा है, लिमिटेड सब्जेक्ट ही जितने आपने सेलेक्ट किए हैं उतना ही दिख रहा है, तो उस कंडीशन में तीनों सब्जेक्ट का तीनों पेपर दिखना चाहिए। आपके पास ये चॉइस होनी चाहिए कि किस सब्जेक्ट का 101 आप सेलेक्ट करेंगे।
कॉलेजेस के लिए जो फॉर्म खुल रहा है, जो कॉलेजेस भरेंगे स्टूडेंट्स का, कॉलेज के स्टूडेंट खुद से फॉर्म नहीं भरते हैं, जो कॉलेजेस का स्टूडेंट के फॉर्म भरे जाएंगे तो उसमें उनको तीनों सब्जेक्ट सेलेक्ट करना है और तीनों सब्जेक्ट में किस सब्जेक्ट का 101 वो पढ़ेंगे वो खुद डिसाइड करते हैं। अब आप कहेंगे कि साहब वो पहले से डिसाइड कर दिए हैं किस सब्जेक्ट का 101 पढ़ना है, तो उसमें दिक्कत क्या है, उसमें परेशानी क्या है, उसको हम बताते हैं। इस बात को समझने के लिए हम आपको दो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशंस का एग्जाम्पल देंगे, यानी कि आपके जो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशंस हैं ग्रेजुएशन में, विशेष रूप से हम ग्रेजुएशन की बात करें क्योंकि 101 की समस्या ग्रेजुएशन की है, तो अगर ग्रेजुएशन की बात करें तो दो प्रकार के सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन हो सकते हैं। जैसे एक सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन वो हो सकता है जिसमें एक ही फाइनल कॉम्बिनेशन बनेगा थर्ड ईयर के लिए, कि आपको एक सब्जेक्ट ऐसा ही होगा कि जो आप कंटिन्यू कर सकते हैं। जैसे एग्जांपल मैं दूं आपको, सोशियोलॉजी, एजुकेशन, English, मान लीजिए इन तीन विषयों का किसी का कॉम्बिनेशन, मैंने क्या कहा, सोशियोलॉजी, एजुकेशन और English. अब कॉम्बिनेशन जो देखा जाता है वो टीजीटी एग्जामिनेशन के लिए देखा जाता है, ठीक है। तो इसमें सोशियोलॉजी और एजुकेशन दोनों टीजीटी के सब्जेक्ट्स नहीं हैं, तो इस कंडीशन में आपके पास क्या बचता है, English. तो English आपको हर हाल में थर्ड ईयर में कंटिन्यू करना है। तो ऐसे में अगर आपको English का 101 सेलेक्टेड मिला है तो बहुत अच्छा है, क्योंकि आपको English कंटिन्यू करना है। जनरली English मिलेगा, मैंने जो कॉम्बिनेशन इस तरीके के देखे उसमें English का 101 सेलेक्ट है, और अगर स्टूडेंट को English का 101 वहां पढ़ना है तब तो ठीक है। लेकिन मान लीजिए कोई ऐसा स्टूडेंट है जो English थर्ड ईयर में छोड़ देना चाहता है, वो सोशियोलॉजी में पढ़ना चाहता है, एजुकेशन कंटिन्यू करना चाहता है, उस कंडीशन में उसको क्या, चलिए मान लीजिए यहां आपका कॉम्बिनेशन का प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर कोई ऐसा स्टूडेंट है जिसके पास ऐसे कॉम्बिनेशन है कि वो एक से अधिक विषय उसके पास छोड़ने का ऑप्शन है, मतलब कि तीन सब्जेक्ट में से कोई भी सब्जेक्ट छोड़ दे तो उसका कॉम्बिनेशन बनेगा। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए किसी स्टूडेंट के पास हिस्ट्री है, पॉलिटिकल साइंस है और English है, तो हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस, English इस कॉम्बिनेशन के स्टूडेंट्स कई प्रकार से सब्जेक्ट छोड़ सकते हैं। कुछ स्टूडेंट ऐसे हो सकते हैं जो English को ड्रॉप कर दें, पॉलिटिकल साइंस और हिस्ट्री कंटिन्यू कर लें। कुछ ऐसे हो सकते हैं जो हिस्ट्री छोड़ दें, English और पॉलिटिकल साइंस कंटिन्यू कर लें, और कुछ ऐसे होंगे जो पॉलिटिकल साइंस छोड़ करके English और हिस्ट्री कंटिन्यू कर सकते हैं। दोनों ही कंडीशन में, तीनों ही कंडीशन में उनका एक कॉम्बिनेशन बनेगा। अगर English छोड़ते हैं तो उनका पॉलिटिकल साइंस और हिस्ट्री का कॉम्बिनेशन रहेगा, और अगर हिस्ट्री और पॉलिटिकल साइंस में से कोई एक छोड़ रहे हैं तो उनका English एक सब्जेक्ट एलटी के लिए रहेगा, उनका English एक सब्जेक्ट टीजीटी के लिए रहेगा।
तो अब ये चॉइस स्टूडेंट के पास होनी चाहिए, ठीक है। और ये जो फॉर्म अभी आपको ऑफलाइन भरने के लिए मिला है उसमें स्टूडेंट अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग भर रहा है। तो कहीं अगर ऐसी स्थिति बनी कि इस फॉर्म में स्टूडेंट ने अपनी चॉइस से भर दिया और वो चॉइस उस स्टूडेंट को वहां ऑनलाइन फॉर्म में नहीं मिली तो प्रॉब्लम होगी। तो इस बात को मैं कहूंगा कि आप अपने संबंधित डीन से, आर्ट फैकल्टी के हैं तो आर्ट फैकल्टी के डीन से, साइंस फैकल्टी के हैं तो साइंस फैकल्टी के डीन से, ठीक है, कॉमर्स के हैं तो कॉमर्स के डीन से समझ लीजिएगा, पहली बात। दूसरी बात यह है कि अभी पहले आप ऑफलाइन फॉर्म जमा कर दीजिए, फिर ऑनलाइन फॉर्म का जब सूचना आएगा तब तक भी नहीं सही हुआ रहेगा, उस कंडीशन में आप फिर डीन से बात करिएगा। लेकिन चीज़ें इतनी तेज़ी से हो रही हैं कि आपके पास समय नहीं है। कल के बाद यूनिवर्सिटी बंद हो जाएगी, फिर 28 तारीख को खुलेगी, 29 तारीख से एग्जाम, ठीक है। तो बहुत ही टाइट सिचुएशन है, बहुत ही गंभीर स्थितियां हैं। तो बिना सोचे समझे कोई कदम नहीं उठाइए। आप ऑनलाइन एग्जामिनेशन फॉर्म भरने से पहले अपने विभागाध्यक्ष से, अपने डीन से जरूर ही कोशिश करके उसको तय करिए, उनसे पूछिए कि क्या सर भरना है या नहीं भरना है, क्योंकि नोटिस नहीं दी गई है, ठीक है। तो पहली बात, और अगर आपको भरना है उस कंडीशन में उनसे ये सवाल जरूर करिए कि सर सीबीसीएस का मतलब क्या हुआ। जब हमारे पास चॉइस है ही नहीं तो किस बात का चॉइस, किस बात का choice based credit system. Major में चॉइस खत्म कर दिया गया, 101 अपनी तरफ से सिलेक्ट करके दे दिए, वहां कोई चॉइस खत्म हो गई। इसके बाद आपको माइनर इलेक्टिव में आया, वहां पर एक सब्जेक्ट कंपलसरी कर दिया कि भाई छह सब छह ऑप्शन आपके पास हैं, उसमें से एक ही पढ़ना है और एक कंपलसरी है, तो काहे का चॉइस रहा? तो क्या माइनर को करिकुलर की चॉइस के लिए सीबीसीएस है? और ऐसा सीबीसीएस सिस्टम जिसके किसी भी प्रश्न का जवाब किसी हेड के पास नहीं है, किसी आ, प्रोफेसर के पास नहीं है, किसी ऑफिस में नहीं है। जिस चीज को कोई समझता नहीं है उस चीज को स्टूडेंट्स पर थोपने की क्या जरूरत है? पहले खुद समझ लीजिए तब स्टूडेंट्स पर लागू करिए। तो इस कंडीशन में ये आपका अधिकार है। सीबीसीएस का मतलब होता है कि कौन सा विषय आपको पढ़ना है, क्या पढ़ना है, ये आपका अपना डिसीजन होगा। तो किस सब्जेक्ट को आप 101 लेंगे? देखिए 101 जिस सब्जेक्ट का आपने ले लिया वो सब्जेक्ट आपका रिसर्च तक साथ चलेगा, ग्रेजुएशन थर्ड ईयर में वो सब्जेक्ट काम करेगा, रहेगा। अपने आप जो तीसरा सब्जेक्ट होगा वो अपने आप फिफ्थ सेमेस्टर में खुलेगा ही नहीं।
फोर्थ, फोर्थ ईयर अगर आप ग्रेजुएशन कंटिन्यू करते हैं तो आपका केवल वही पहला सब्जेक्ट कंटिन्यू होगा जिस सब्जेक्ट में आप 101 किया है। इसलिए 101 का चयन आप सोच समझ के करिए, अपनी इच्छा के अनुसार करिए। मुझे बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स मिले जिनको English का 101 पढ़ना है, English कंटिन्यू करनी है, उनका हिस्ट्री का 101 सिलेक्टेड है। मुझे ऐसे स्टूडेंट मिले जिनको पॉलिटिकल साइंस का 101 कंटिन्यू करना है, उनका English, उनका हिस्ट्री सिलेक्टेड है। तो इस बात का अधिकार आपके पास होना चाहिए। हो सकता है, संभव है कि उस फॉर्म में अभी प्रोसेसिंग चल रही हो, अभी उसमें ऑप्शन जोड़ दिए जाएं, ठीक है। इसलिए इंतजार करिए, नोटिस का वेट करिए, या फिर अपने डीन से, अपने हेड से इस संबंध में बात करिए। ये आपका अधिकार है, इस संबंध में बात आपको करने की जरूरत पड़ेगी। अकेले बात कर सकते हैं तो अकेले जाकर के पूछिएगा, अकेले बात करिएगा। समूह में पूछने की जरूरत पड़े तो समूह में जाकर के ये बात पूछिएगा। बिना किसी कंफर्मेशन के कोई फॉर्म नहीं भरिए, क्योंकि आपने एक बार 101 का सिलेक्शन कर दिया तो फिर उसको बदल नहीं पाएंगे। विश्वविद्यालय में सब्जेक्ट बदले नहीं जाते हैं। मुझे स्टूडेंट्स, कई स्टूडेंट्स पूछ चुके सर सब्जेक्ट बदलेगा, नहीं बदल सकता है। विश्वविद्यालय में सब्जेक्ट जो आपने एक बार सेलेक्ट कर लिया उसको बदलने की कोई व्यवस्था नहीं है, चेंज नहीं कर सकते हैं आप। तो इन दैट कंडीशन आप कोई भी कदम सोच समझ करके उठाइए। नहीं समझ में आता है तो तब तक उसको मत करिए, क्योंकि अभी लास्ट डेट बीती नहीं जा रही है, ठीक है। क्योंकि लास्ट डेट विश्वविद्यालय ने दी नहीं, पहले अभी नोटिस जारी करेगा विश्वविद्यालय। पिछली बार भी ऐसा ही हुआ था कि फॉर्म खुलने लगा, स्टूडेंट्स फिल करने लगे और उसमें पेपर गलत था, पेपर का कोड गलत था, पेपर का नाम गलत था। हम लोगों ने बहुत कोशिश की तब जाकर के पेपर का नाम बदला था। मैंने खुद 4 बार लिख करके दिए थे तब पेपर का नाम सही हुआ था। तो इस कंडीशन में आप ये बात ध्यान में रखिए कि, और जब आधे स्टूडेंट भर चुके थे तब नोटिस आई थी और उसके बाद सारे स्टूडेंट्स फिल किए, उसकी लास्ट डेट थी, उस लास्ट डेट तक सारे स्टूडेंट्स फिल किए, उसके बाद ले जाकर उसका प्रिंट आउट सबमिट किए। सो घबराने की ज़रूरत नहीं है, शांति से। अभी आपको एग्ज़ाम का डेट दिया गया है, आपको ऑफलाइन फॉर्म जमा करने के लिए दिया गया है, कल का समय है, कल पहुंचिए, ध्यान से उस फॉर्म को भरिए, जिन जिन टीचर्स के सिग्नेचर उस पर होने हैं उनसे सिग्नेचर कराइए और उसको जमा करिए। इतने में आपका समय निकल जाएगा कल का। और अगर समय बचे, जब भी आप हेड के पास जाएं, डीन ऑफिस में जाएं, वहां ये एक प्रश्न ऑनलाइन फॉर्म से संबंधित जरूर करें और ये भी प्रश्न करें कि वहां पर 101 सेलेक्ट करने का ऑप्शन नहीं आ रहा है, क्यों नहीं आ रहा है।
तो सबसे पहली बात इतनी देर के डिस्कशन का कि आपको अभी फॉर्म फिल नहीं करना है ऑनलाइन वाला। ऑफलाइन वाला जो फॉर्म है उसको सोच समझ करके आप डिसाइड कर लीजिए किस सब्जेक्ट का आपको 101 पढ़ना है, ठीक है। उस सब्जेक्ट का आप 101 सेलेक्ट करिए, उसमें फिल करिए। उसके बाद आपको फाइनली ऑनलाइन एग्जामिनेशन में चॉइस मिलेगी ही मिलेगी। इस बात का अधिकार आपके पास है कि आप सेलेक्ट करेंगे कि 101 कौन सा पढ़ेंगे। इस बात का निर्णय आप करेंगे कि आपको एमए किस सब्जेक्ट में करना है। विश्वविद्यालय इस बात का निर्णय नहीं करेगा कि आपको एमए किस सब्जेक्ट में करना है। ये आपका अपना निर्णय होगा कि किस विषय में आप मास्टरी हासिल करेंगे, किस विषय में आप रिसर्च करेंगे। तो बहुत परेशान होने की जरूरत नहीं है, चुपचाप आप फॉर्म भरिए। जो नहीं समझ में आता है उसको उससे पूछने की कोशिश करिए जिसको समझ में आ रहा हो, ठीक है। मिसगाइडिंग काम मत करिएगा। मैं मुझे कुछ स्टूडेंट्स ऐसे भी मिले जिन्होंने बताया कि सर फला व्यक्ति ने हमको बताया कि आप उन सब्जेक्ट्स का भी 101 पढ़ सकते हैं जो सब्जेक्ट आपने सेलेक्ट नहीं किया। नहीं कर सकते भाई, जो तीन सब्जेक्ट आपने पढ़े हैं उसी लिए हैं, उसी तीन सब्जेक्ट में से किसी एक सब्जेक्ट का 101 पढ़ना है। मेजर में आपको तीन सब्जेक्ट पढ़ने हैं, एक सब्जेक्ट का 101 पढ़ना है, दो सब्जेक्ट का दो दो पेपर पढ़ना है। माइनर इलेक्टिव में आपको एक लेना है, H I S one zero six introduction to Pandit Deendayal Upadhyay, ये कंपलसरी है, तो मैं कहूंगा कि जो कंपलसरी है उसी को आप सेलेक्ट करिए, क्योंकि अगर उसको आप सेलेक्ट नहीं करते हैं फर्स्ट सेमेस्टर में तो आपको फर्स्ट, थर्ड, फिफ्थ किसी ना किसी सेमेस्टर में उस पेपर को देना ही पड़ेगा। तो भाई जो देना ही है तो उसको अभी दीजिए ना, आगे दूसरा पेपर सेलेक्ट करिएगा जब जरूरत होगी। क्लियर? तो जो कंपलसरी है उसको सेलेक्ट करिए, H I S one zero six select करिए, आप उसको दे करके खत्म करिए। आप माइनर वोकेशन करिकुलर में, माइनर को करिकुलर में अगर आप एनसीसी के स्टूडेंट हैं तो एनसीसी है तो आपको दूसरा सेलेक्ट करने की जरूरत नहीं, एनसीसी नहीं है तो आप एनएसएस सेलेक्ट कर सकते हैं, रेंजर रोवर सेलेक्ट कर सकते हैं या फिर अन्य कोई सेलेक्ट कर सकते हैं, सभी वाइवा बेस्ड हैं, ठीक है। उसके बाद आपका आता है माइनर को सॉरी माइनर वोकेशनल। तो माइनर वोकेशनल में आपके पास तीन ऑप्शन है। तीन ऑप्शन में आप या तो जैसे लड़कियां हैं तो लड़कियां फैशन डिजाइनिंग वाला जो ऑप्शन है, ठीक है, फंडामेंटल्स ऑफ फैशन डिजाइनिंग, उसको ले सकती हैं अगर उनकी चॉइस है। नहीं तो एजुकेशन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का जो माइनर वोकेशनल है उसको ले सकते हैं आप। तो उसमें से एक सेलेक्ट कर लीजिए, उसमें कोई इशू नहीं है, वाइवा बेस्ड वो भी है, एग्जाम नहीं देना है आप। ये सिंपल सी बातें।
और एक खास बात और ध्यान रखना है, जैसे आपने अगर मेजर सब्जेक्ट में कोई लैंग्वेज सेलेक्ट कर रखी है, जैसे मान लीजिए आपके मेजर तीनों सब्जेक्ट्स में English सब्जेक्ट है, तो आप माइनर इलेक्टिव में E N G one double zero नहीं ले सकते हैं, जो English का बेसिक है आप उस सब्जेक्ट को नहीं लेंगे। अगर आपने हिंदी ले रखा है अपने मेजर में तो हिंदी का जो माइनर इलेक्टिव है आप उसको नहीं ले सकते। आपका उर्दू सब्जेक्ट है मेजर में तो आप माइनर इलेक्टिव उर्दू का नहीं ले सकते हैं, इस बात का भी ध्यान रखिएगा। तो फाइनली अभी का जो आउटकम है, अभी पूरे वीडियो का जो डिस्कशन का विषय है वो मैं समराइज कर देता हूं। पहली बात, आपको अभी फॉर्म नहीं फिल करना है। बात नंबर दो, नोटिस का इंतजार करना है, नोटिस आएगी तब आपको फिल करना है। बात नंबर तीन, आप जब भी अपने हेड के पास जाएंगे, डीन के पास जाएंगे, डीन ऑफिस में जाएंगे, वहां यह प्रश्न जरूर करेंगे कि क्या ऑनलाइन फॉर्म आ गया है, ऑनलाइन फॉर्म फिल करना है, तो वो आपको खुद ही बताएंगे हाँ या ना। अगर वो कहते हैं हाँ, तो उस कंडीशन में आपको उनसे एक प्रश्न और करना है कि श्रीमान जी उसमें 101 चॉइस नहीं आ रही है, 101 सेलेक्ट करने का ऑप्शन नहीं आ रहा है, हमें फला विषय का 101 पढ़ना है, उसमें फला विषय का 101 आ रहा है। और अगर आपका खुल रहा है तो मैं ये कहूँगा कि एक बार अपना फॉर्म ओपन करके देख लीजिए कि 101 किसका आपके फॉर्म में शो कर रहा है, ठीक है। और इस बात को भी विचार कर लीजिए कि जो शो कर रहा है क्या वही पढ़ना है या दूसरा पढ़ना है। अगर वही पढ़ना है तब आपके साथ कोई समस्या नहीं है, लेकिन अगर आपको दूसरा पढ़ना है, जैसे मैंने एग्जांपल दिया, मुझे ऐसे स्टूडेंट मिले जिनको English का 101 पढ़ना है, उनका हिस्ट्री का सिलेक्टेड है, शो कर रहा है, और ऐसे भी मिले जिनको पॉलिटिकल साइंस पढ़ना है, उनको हिस्ट्री का शो कर रहा है, ठीक है। तो इस चीज की स्थिति को आप एक बार चेक कर लीजिए। अब प्रश्न है कि कहाँ से खुलेगा आपका फॉर्म। तो आपका फॉर्म खुलने में देखिए, पहले जो सिस्टम था एग्जामिनेशन फॉर्म का जो ऑप्शन है वहां से आपका फॉर्म खुलता था, लेकिन इस बार वहां से अभी नहीं खुल रहा है, आगे खुलेगा कि नहीं खुलेगा पता नहीं। इस अभी वहां पर एक कैंपस स्टूडेंट लॉगिन का ऑप्शन है, वहां जाएंगे, अपना एंट्रेंस का रोल नंबर डालेंगे, एंट्रेंस के रोल नंबर के साथ आपका सारा बेसिक डिटेल और आपका एग्जामिनेशन फॉर्म वहां पर मिलेगा। ये भी संभव है, चूंकि एग्जामिनेशन वाले लिंक पर अभी फॉर्म नहीं ओपन हो रहा है, तो इसका मतलब ये भी हो सकता है कि वहां जो कैंपस लॉगिन है, student campus, campus student login है, वो केवल स्टूडेंट्स की बेसिक डिटेल सेव रखने का ऑप्शन हो, जो आपने अभी तक फॉर्म एडमिशन लिया है वहां तक की जो डिटेल है उसको उन्होंने सर्वर पर सेव रखा हो और उसी का यूज करके वो आपका एग्जामिनेशन फॉर्म क्रिएट करते हैं।
क्योंकि सीबीसीएस वाला ऑप्शन एग्जामिनेशन फॉर्म वाले ऑप्शन पर है। तो इस कंडीशन में आपको इंतज़ार करना है, आपको डीन से पूछना है, आपको हेड से पूछना है और जो भी आपके इस सवाल का जवाब दे सके उनसे पूछना है, तब इसको सेलेक्ट करना है। फिलहाल की स्थिति में आप ऑफलाइन फॉर्म जो कई रंगों के पेजेस पर आपको मिले हुए हैं उसको भरिए। उसमें 101 किस विषय का पढ़ना है उसको आप लिखेंगे। उसमें आपको आ, सात विषय मेजर के लिखने हैं, सात पेपर, मतलब एक जो पहला विषय होगा उसका में तीन पेपर लिखना है, 101, 102, 103। बाकी के दूसरे तीसरे के दो दो पेपर लिखने हैं। चार तीन सात आपको सात पेपर मेजर के लिखने हैं। आठवां आपको माइनर इलेक्टिव का लिखना है, नौवां आपको माइनर को करिकुलर का लिखना है और दसवां आपको माइनर वोकेशनल का लिखना है। टोटल दस पेपर आप उस फॉर्म पर मेंशन करेंगे, दस अलग अलग टीचर उस पर सिग्नेचर करेंगे। उसके बाद एक मेंटर का सिग्नेचर होगा और तब जा करके आप अपना फॉर्म सबमिट करेंगे। तो इन सब बातों को बहुत ध्यान से भरिएगा। जब नहीं समझ में आए तो किसी से समझ करके तब भरिएगा, क्योंकि एक बार फॉर्म मिला है आप गलत भर देंगे, आपको वाइटनर लगाना पड़ेगा, कटिंग होगी। इससे बेहतर है कि आपको जितनी चीज़ें समझ में आए उतना ही लिखिएगा, नहीं समझ में आए तो किसी से पूछ करके लिखिएगा। इस वीडियो में इतना ही। अगर एग्जामिनेशन फॉर्म या अन्य फॉर्म चीज़ों से डाउट आपके दिमाग में आ रहा है तो आप उसको कमेंट में लिखिएगा। ये इस विषय पर वीडियो बनाना मेरी मजबूरी थी, क्योंकि कल शाम से ही मेरे पास फ़ोन और ग्रुप में इसका डिस्कशन बहुत ज़ोरों पर था, स्टूडेंट्स बहुत परेशान थे। कल शाम को एक स्टूडेंट ने मुझे फ़ोन किया, उससे लगभग एक घंटे इस बात पर बात हुई। मैंने पूरा फॉर्म स्टूडेंट्स का रोल नंबर लेकर के दो तीन चार फॉर्म खोल करके देखे, समझा, लोगों से डिस्कस किया चीज़ों को। फाइनली जो डिस्कशन निकला, फाइनली जो विचार निकल के आया, जो बात समझ में आई, वो हमने आपको बता दिया। उम्मीद है कि इससे आपको हेल्प होगी, आप बातों को समझ गए होंगे। आपको जो भी प्रॉब्लम होगी, कोशिश हमारी होगी कि उससे संबंधित जो सही और सटीक जानकारी हो सके, उचित जानकारी हो, उचित सलाह हो, वो हम देते हैं। ये हमारी हमेशा से कोशिश रहती है। उम्मीद है ये वीडियो भी आपके बहुत काम आएगा, आपके डाउट्स का, आपके प्रश्नों का, आपके संदेहों का निराकरण होगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा, पुराने हैं तो एक बार लाइक का बटन ज़रूर दबाइएगा। अच्छा लगे तो, ना पसंद आए, नहीं हेल्पफुल है तो आप डिसलाइक भी ज़रूर करिएगा, ताकि हमको ये पता चले कि हमारा जो एफर्ट है वो आपके कितना काम का है। और साथ ही साथ दूसरे स्टूडेंट्स तक शेयर करिएगा, ताकि हम उन सभी स्टूडेंट्स तक पहुंच सकें जिनको हमारी ज़रूरत है।
जैसे हम आप तक पहुँचे हैं वैसे आप अपने फेसबुक, व्हाट्सएप, टेलीग्राम के माध्यम से शेयर करिएगा ताकि मैक्सिमम स्टूडेंट्स को मिल सके। तो इस वीडियो में इतना ही। आपके और भी डाउट्स पर, और भी संदेहों पर, और भी समस्याओं पर हम नए नए वीडियोस लेकर के आते रहेंगे। साथ ही साथ इस दिवाली की छुट्टी में, जो कि आपके एग्जामिनेशन से ठीक पहले होने वाली है, हम कुछ लाइव सेशंस लेंगे, जिस लाइव सेशंस में एटलीस्ट आपके दो दो unit, first and second unit पर हम डिस्कशन करेंगे ताकि आपको आपके एग्जामिनेशन के लिए कुछ मार्गदर्शन मिल सके। कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पर भी चर्चा करेंगे, साथ ही साथ हम लोग उन क्वेश्चंस के सूटेबल आंसर कैसे लिखे जाएं, क्या लिखा जाए, इस पर भी चर्चा करने वाले हैं। सो बने रहिए चैनल के साथ, बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार, जय हिंद।